Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बनाना रबड़ी, यानी केले की बनी हुई रबड़ी। इस डिश को शायद ही आपने पहले कभी बनाया हो। तो इसके लिए हमने 1 लीटर फुल क्रीम दूध ले लिया है और दूध को हमने इसको गाढ़ा होने तक पकाना है और लगातार इसको हम चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से ना लगे। तब तक हमारा दूध पक रहा है, हम बीच में एक केला ले लेंगे। केले को हमने छील के इसके बारीक बारीक टुकड़े कर लेने हैं और इसको हमने किसी भी ब्लेंडर में या मिक्सी जार में नहीं पीसना है, क्योंकि उससे केला बिल्कुल मैश हो जाएगा और उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। तो इसको हमने चाकू से ही कट करना है ताकि जब हम रबड़ी खाएं तो उसके अंदर हमें थोड़ा थोड़ा केले के टुकड़े आने का भी टेस्ट बीच में आए। तो इस तरह से हम केले के छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे और इनको बाद में बीच बीच में से छोटे छोटे पीसेस जिस तरह से आपको दिखाया जा रहा है इस तरह से आप कट कर सकते हैं। तो ये हमारे केले के पीस जो है बन करके कट करके अच्छे से तैयार हो गए हैं। तो अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। अब हम लेंगे एक दूसरा पैन जिसके अंदर हमने थोड़ा सा 1 चम्मच घी लेना है। 1 चम्मच देसी घी हम पैन के अंदर गरम करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच चीनी। चीनी को हमने कैरमलाइज़ करना है। जैसे ही चीनी थोड़ी सी पकनी शुरू हो तब हम इसके अंदर इस कटे हुए केले को डाल देंगे ताकि हमारा ये केला चीनी के साथ अच्छे से मिक्स होके पक जाए। तो दोनों को हम पकाएंगे और थोड़ा सा केला भी अच्छे से इसके अंदर मैश हो जाएगा। तो हमारी ये कैरमलाइज बनाना जो है वो तैयार हो जाएगा और इसको हम पका करके एक तरफ साइड में रख देंगे और दूसरी तरफ हम अपने दूध की तरफ चलते हैं। अब दूध हमारा पहले से काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, तो इसके अंदर अब हम मिलाएंगे 2 चम्मच कंडेंस्ड मिल्क। कंडेंस्ड मिल्क अगर आपके पास ना हो तो आप इसमें मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये भी अगर आपके पास ना हो तो आप दूध को थोड़ी सी ज़्यादा देर और पका लें ताकि ये थोड़ा और ज़्यादा गाढ़ा हो जाए। और कंडेंस्ड मिल्क अगर आप इसके अंदर डालते हैं तो इसके अंदर आपको चीनी और नहीं डालनी होगी, क्योंकि इसके अंदर अपनी खुद की चीनी काफ़ी होती है। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच इलायची का पाउडर, एक अच्छी सी खुशबू और अच्छे से स्वाद के लिए, और इसको थोड़ी देर के लिए हम पकाएंगे। और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने केले को कैरमलाइज़ किया है, चीनी के साथ पकाया है, उसको हम इस दूध के अंदर अच्छे से मिक्स करेंगे और 4-5 मिनट के लिए हम इसको फिर से पकाएंगे ताकि हमारा दूध और जो केला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए हमारा केला दूध के अंदर अच्छे से मिक्स हो गया है और बिल्कुल जिस तरह की हमें कंसिस्टेंसी चाहिए वैसा बन करके तैयार हो गया है। तो ये हमारी रबड़ी जिस तरह से होनी चाहिए बिल्कुल उस तरह से बन चुकी है। अब हम गैस को कर देंगे बंद और अब हम इसके अंदर डालेंगे अपनी इच्छा के अनुसार जो भी ड्राई फ्रूट, जैसे भी ड्राई फ्रूट आप खाना चाहें वो इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और अगर आपके पास ड्राई फ्रूट ना हो तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। गर्म या ठंडा आप इसको किसी भी तरह से खा सकते हैं। वैसे इसको ठंडा ठंडा सर्व किया जाए तो ये ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये लीजिए हमारी बनाना रबड़ी बनकर के तैयार है। गर्मी के मौसम में इसका आनंद उठाएं। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली किसी इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।